हेलो स्टूडेंट्स एंड एजुकेटर, अब हम चैप्टर नंबर थ्री के अंदर एंटर हो गए जिसका नाम है एडिटिंग एंड फॉर्मेटिंग डॉक्यूमेंट। अब आप उस लेवल पे आ गए जहाँ पे आप डॉक्यूमेंट क्रिएशन करते हैं और क्रिएशन करते वक्त जो पहला स्टेप होता है वो ये होता है कि आप जब टाइप करते हैं तो टाइप करने के साथ साथ आप उसमें एडिटिंग क्या क्या कर रहे होते हैं। ठीक है, फॉर एग्जांपल इसके लिए मैं वर्ड पर आता हूँ, एक ब्लैंक डॉक्यूमेंट है और फॉर्मेटिंग करने से पहले याद रखिएगा फॉर्मेटिंग को कहते हैं अपीयरेंस को चेंज करना, जो कि हम बाद के टॉपिक्स में पढ़ेंगे। अभी भी हम इन कमांड्स पे नहीं हैं, उससे पहले हमारे पास ज़रूरी है कि हम एडिटिंग सीखें, वो तमाम चीज़ें कि जो वर्ड के डॉक्यूमेंट कंपोज करते वक्त हमें आनी चाहिए। ठीक है, इसमें सबसे पहले तो कुछ चीज़ें मैं क्लियर कर दूँ। अक्सर लोग जो को बिगिनर लेवल के हैं, बहुत ही बेसिक लेवल के, फर्स्ट टाइम वर्ड के अंदर आएँ तो आप कीबोर्ड को जो इस्तेमाल कर रहे होते हैं तो कीबोर्ड के अंदर पांच डिविजन्स होती हैं। ठीक है, कौन सी होती हैं आपके पास? अल्फ़ा न्यूमेरिक, जो कि आप ये देख रहे हैं कि अल्फ़ाबेट्स भी हैं आपके पास और नंबर्स भी हैं। ठीक है, सेकंड जो है वो आपके पास फंक्शंस, फंक्शनल कीज़ जिसको एफ वन से लेकर एफ ट्वेल्व तक बोल रहे होते हैं, स्पेशल पर्पज़ की नहीं होती, जैसे एफ वन हेल्प के लिए इस्तेमाल हो रही होती है। सेकेंडली अगर आप ये देखें तो न्यूमेरिक नम पैड से होती है, नम पैड को आप ऑन करते हैं लाइट जल जाती है और फिर यहाँ से आप इस्तेमाल करते हैं। एक्सट्रीमली हेल्पफुल जब आप कैलकुलेशंस का काम कर रहे होते हैं उसके अंदर ये बहुत इस्तेमाल हो रहे होते हैं। आप जाते हैं स्टोर्स के ऊपर भी तक देखते हैं, मशीन के ऊपर वो ये पैड इस्तेमाल कर रहे होते हैं, इससे कैलकुलेशन करने में आसानी होती है। इसी तरह कंट्रोल कीज़, ठीक है, कंट्रोल कीज़ पे हम आ जाएँ तो control alt shift space bar, इसके अलावा ये सारी कंट्रोल्स कीज़ हैं जो कि कंट्रोलिंग कर रही होती हैं। अगर डॉक्यूमेंट में काम कर रहे हैं तो हमने नेविगेशन में पढ़ा था कि कंट्रोल होम सबसे ऊपर वाले पेज पे जा रहा था, कंट्रोल एंड सबसे वाले आखिरी पेज पे जा रहा था। इसके अलावा हमारे पास इनको बेसिकली जो कंट्रोल कीज़ हैं इनमें से जो कंट्रोल ऑल्टर शिफ्ट और स्पेस बार है उनको मॉडिफाइज कीज़ भी बोलते हैं। ठीक है, क्योंकि ये किसी और की के साथ कॉम्बिनेशन के साथ काम कर रही होती हैं। इसके अलावा आपके पास जो कर्सर्स कीज़, डायरेक्शंस कीज़ को भी बोल रहे होते हैं जिनको राइट, लेफ्ट, अप, डाउन। तो ये कीबोर्ड की डिविजन्स हैं जो आपको आनी चाहिए। नाउ फर्स्ट टाइम जब आप आते हैं यहाँ पे काम करने के लिए वर्ड के अंदर, तो कीबोर्ड के जब आप काम करना स्टार्ट करते हैं, फॉर एग्जांपल मैंने लिखा word is a word processor, अब ये मैंने टाइप कर लिया सिंपल। आप ये देख रहे हैं इसको कर्सर, इसको लोग अक्सर कर्सर बोल रहे होते हैं, इसको इंसर्शन पॉइंट बोलते हैं। माइक्रोसॉफ्ट के अंदर इस जो कर्सर ब्लिंक कर रहा होता है उसको हम इंसर्शन पॉइंट बोलते हैं। ठीक है, इसके अलावा आप ये देखते हैं अगर आपको मिटाना होता है तो आप बैक स्पेस की मिटा रहे होते हैं, अगर आपको स्पेस देना होता है तो स्पेस बार दबा रहे होते हैं। मैं यहाँ से आपकी नहीं ऑन स्क्रीन कीबोर्ड भी खोल लेता हूँ।
ओके, स्पेस बार आपके पास बैक स्पेस मिटाने की नहीं है, आपके पास स्पेस बार स्पेस देने की नहीं, बिटवीन द कैरेक्टर्स आप दे रहे होते हैं। ये कॉमन कीज़ है जो आप इस्तेमाल कर रहे होते हैं। और अगर आप सेलेक्ट करके बढ़ाना चाहें तो आप डिलीट भी दबा सकते हैं, ठीक है। तो ये आपके पास नॉर्मल चीज़ें जो कि टाइपिंग करते वक्त आपको आनी चाहिए। अगर आप कहीं पे काम करें, फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पे लिखा is equal to R A N D और यहाँ पे थ्री लिखा, एंटर करा, पैराग्राफ टाइप हो गए। अब मुझे कहीं से ब्रेक करना है कोई पैराग्राफ को या किसी लाइन को या किसी कैरेक्टर या वर्ड के बाद से, तो मैं अपना इंसर्शन पॉइंट वहाँ पे लेके जाऊँगा और बस सिंपल एंटर दबा दूँगा, ठीक है। तो ये एंटर दबाने से नेक्स्ट पैराग्राफ के ऊपर चला गया, ठीक है, जिसको लोग नेक्स्ट लाइन बोल रहे होते हैं, लेकिन बेसिकली नेक्स्ट पैराग्राफ पे चल, चला जाता है। ये कैसे अभी थोड़ी देर में आपको बताऊंगा। अच्छा, इसके अलावा आपके पास जो ये कॉमन चीज़ें जो आ गई, अगर आपसे एक्सीडेंटली हो गया, आपने उधर मुँह किया हुआ था, बात कर रहे थे, एकदम से आपसे एंटर दब गया, तो कोई मसला नहीं, आप यहाँ पे जाइए जहाँ से ये ब्रेक हुआ है और वाई पे जाइए और जाके बैक स्पेस दबा दीजिए, ठीक है, ताकि वो क्या करेगा, जो स्पेस है यहाँ का मिटा देगा। तो ये कॉमन चीज़ें जो है ना आपको आनी चाहिए। इसके अलावा आप इस्तेमाल कर रहे होते हैं अक्सर, मैंने अभी तक वैसे तो एक बहुत कॉमन चीज़ हो गई है, वो ये होती है कि अक्सर लोग कीबोर्ड पे कैप्स लॉक को ऑन दबाते हैं कैपिटल लिखने के लिए, ठीक है। तो कैप्स लॉक को दबाने की ज़रूरत नहीं है। वैसे अगर आप कैप्स लॉक को दबाते हैं, यहाँ पे लिखते हैं अल शफीक वर्ड ट्रेनिंग, अब ये सारा कैपिटलाइज हो गया। मैं एक और इस फॉर्म में लिखता हूँ, यहाँ पे लिखा मैंने फर्स्ट वर्ड कैपिटलाइज करना है मुझे, हर वर्ड का first word capitalise, Al Shafiq word training. अब ये मैंने तीन वर्ड टाइप करें तो तीन वर्ड के अंदर मुझे तीन मरतबा कैप्स लॉक को ऑन करना पड़ा और कैप्स लॉक दबा के जो है ना वो बंद करना पड़ा। इसका मतलब ये हुआ कि तीन मरतबा जो है ना ए के लिए एक कैप्स, डब्ल्यू के लिए दूसरा कैप्स, टी के लिए तीसरा कैप दबाना पड़ा। तो मुझे ज़रूरत नहीं है कि मैं इन तीन कैप्स को दबाऊं और फिर बंद करूं, तो ये छः मरतबा दबाना पड़ेगा। इसके बाद आप शिफ्ट इस्तेमाल कर लिया करें, ठीक है। जैसे आप शिफ्ट के साथ ए दबाएँ तो ये टेम्प्रेरी तौर पे कैप्स लॉक को ऑन कर देता है, ठीक है। तो इसमें आपको बंद करने की ज़रूरत नहीं है। तो ये आपके पास चीज़ें जो आपको पता होनी चाहिए कि ये कॉमन चीज़ें जो कि काफ़ी सारे लोगों को पता होती है, आ, लेकिन ये आ, क्योंकि हमने कहा था बेसिक से पढ़ रहे हैं तो आपको हमारा काम है कि आपको सारी चीज़ें बताएं, ठीक है। तो ये तो हो गया कि आपके पास कीबोर्ड स्टैंडर्ड कीबोर्ड हो आपके पास, ठीक है। आप इसके अलावा जो कीबोर्ड के डिवीजन्स का पता हो, और कीबोर्ड के डिवीजन्स के हवाले से एक और बताऊँ कि अगर आपको ये स्पेशल करेक्टर्स होते हैं न्यूमेरिक्स कीज़ के ऊपर, अगर आप इनको एसेस करना चाहें तो आपको शिफ्ट दबाना पड़ता है। अगर आप शिफ्ट के साथ हैश दबाएँ, थ्री दबाएँ, तो यहाँ पे जब अगर मैं जाऊँ और शिफ्ट के साथ मैं थ्री दबाता हूँ तो ये आ गया हमारे पास। जो जो चीज़ें मुझे चाहिए वो मैं शिफ्ट के साथ दबाऊंगा तो ये आ जाएगा, ठीक है। बहुत कॉमन चीज़ें हैं, बहुत सारे लोग एम एस वर्ड की ट्रेनिंग करने आते हैं या अपना कैरियर बनाना चाहते हैं, उनको बिल्कुल भी कंप्यूटर पे काम करना नहीं आता या नेट इस्तेमाल करना आता है, तो वो अक्सर ही कैरेक्टर इस्तेमाल नहीं कर रहे होते। तो वैसे तो अब ये बहुत कॉमन चीज़ हो गई है क्योंकि हम लोग एंड्रॉइड्स पे या एप्पल फ़ोन पे काम कर रहे होते हैं तो कीबोर्ड के ऊपर हम इस तरह से चीज़ें कर रहे होते हैं, तो ये कॉमन चीज़ें हैं। लेकिन एम एस वर्ड पे काम करते हुए हमें थोड़ा सा मुश्किल हो जाती है, ठीक है, जो आपकी कॉमन चीज़ें। ये तो हो गया कि आपके पास के नॉर्मल जब आप आए तो आपके पास ये सारी चीज़ें हो रही, पॉइंटिंग करना, एंटर कर देना, बैक स्पेस कर देना, ये सारी चीज़ें वगैरह। अब जब आप टेक्स्ट पे काम कर रहे होते हैं तो टेक्स्ट एंटर कर रहे होते हैं, ठीक है। आप जब टेक्स्ट एंटर कर रहे होते हैं तो दो तीन तरीके हैं आपके पास मुख्तलिफ़ किस्म के। पहला तरीका तो ये कि आप राइटिंग कर रहे हैं, आप टेक्स्ट इसमें इंक्लूड कर रहे हैं, ठीक है, कोई भी टेक्स्ट इंक्लूड कर रहे हैं बाय टाइपिंग, आप टाइप करके इंक्लूड कर रहे हैं, ठीक है। सेकंड ये हो सकता है कि कॉपी पेस्ट भी कर रहे हैं, कि आप कहीं से भी कॉपी पेस्ट करना चाहें, जैसे कि मैं यहाँ पे जाता हूँ और मैं कहता हूँ कि भाई ये यहाँ से आप लें, कॉपी करें और यहाँ पे ला के आप इसको राइट क्लिक करके आपने इसको कॉपी करा, कंट्रोल सी फॉर कॉपी, और यहाँ पे ला के आपने इसको पेस्ट कर दिया। तो ये दूसरा तरीका होगा कॉपी पेस्ट किसी अदर सोर्स से, किसी और डॉक्यूमेंट से या कहीं से भी आप कॉपी पेस्ट करना चाहें, विद इन अ डॉक्यूमेंट से भी कर सकते हैं कि आप कॉपी पेस्ट कर रहे हैं विद इन अ डॉक्यूमेंट कर रहे हैं, आप एक्सटर्नल वेबसाइट से या किसी और सोर्स से ला के कॉपी पेस्ट कर रहे हैं, तो ये भी इंक्लूडिंग टेक्स्ट हो गया ना, सेकंड मेथड हो गया कि आप टेक्स्ट को एंटर कर रहे हैं, कॉपी पेस्ट के मेथड से कर रहे हैं। थर्ड ये होता है कि आप अक्सर आपने फॉर एग्जांपल आपने टेक्नोलॉजी पे काम करना है, वर्ड पे काम करना है, तो मेरा पहला टॉपिक मैंने कहा कि मेरा पहला टॉपिक जो है इंटरफेस पे था, सेकंड फॉन्ट पे था, थर्ड पैराग्राफ पे था। अब तीनों के लिए मैंने तीन फाइल अलग अलग डॉक्यूमेंट बनाए हुए हैं। अगर मैं इन सबको मर्ज करना चाहूँगा तो मुझे क्या करना पड़ेगा, इंसर्ट। इंसर्ट में मैं जाऊँगा और टेक्स्ट ग्रुप के अंदर मेरे पास ये ऑब्जेक्ट की कमांड के अंदर यहाँ पे आ रहा है टेक्स्ट फ्रॉम फाइल। तो इसका काम क्या होगा, जहाँ भी मेरा पॉइंटर है, ठीक है, मुझे जहाँ भी चाहिए टेक्स्ट, तो मैं वहाँ पे अपना इंसर्शन पॉइंट रखूँगा। उसके बाद मैं यहाँ पे टेक्स्ट पे जाऊँगा, टेक्स्ट फ्रॉम फाइल पे जाऊँगा और यहाँ पे जो भी मुझे चाहिए, फॉर एग्जांपल मैंने कहा कि मुझे यहाँ पे आ, ये चाहिए म्यूज़िक फेस्टिवल पैकेजिंग, ये सारी फाइलें आपके पास टेम्पलेट फोल्डर जो आपको प्रोवाइड किया है उसमें मौजूद हैं, आपने यहाँ पे इंसर्ट कर लेना है। तो होगा क्या कि ये आपका टेक्स्ट था, यहाँ पे आप ऑलरेडी काम कर रहे थे, उसके बाद आपने यहाँ पे पॉइंट करा और जहाँ पे आपने पॉइंट करा वहाँ पे दूसरी डॉक्यूमेंट से आ गया। मैं इसको अंडू करता हूँ, ये इन बिटवीन मुझे टेक्स्ट चाहिए था किसी और डॉक्यूमेंट से जो कि वर्ड पे ही टाइप हुआ हुआ है, तो मैं यहाँ पे गया टेक्स्ट फ्रॉम फाइल, आपने यहाँ से चेक किया, यहाँ पे क्लिक किया इस फाइल को और इंसर्ट कर लिया। तो ये तीन मेथड हो गए राइटिंग के आपका टेक्स्ट इंक्लूड करने के। पहले तो आप ट्रेडिशनली टाइप कर रहे होते हैं, सेकेंडली आप कॉपी पेस्ट कर रहे होते हैं, और थर्ड ये होता है कि आप ऑब्जेक्ट के ज़रिए अपनी किसी और फाइल को इसमें इंक्लूड कर सकते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि अगर आपने किसी को काम बांटा हुआ है, एक प्रोजेक्ट पे मुख्तलिफ लोग काम कर रहे हैं और आप उन सबको एक जगह पे कंपाइल करना चाह रहे हैं, एक जगह पे जमा करना चाह रहे हैं, तो आप सबकी फ़ाइलों को लेके एक फ़ाइल में बना के सबमिट करा देंगे, शेयर कर देंगे। तो ये दिस इज़ एक्सट्रीमली हेल्पफुल। काम के हिसाब से जैसा इन्वायरमेंट होता है वैसे आपके काम बढ़ जाते हैं, ठीक है। ये तो हो गया हमारे पास सिंपल चीज़ें। एक और ट्रेडिशनल चीज़ें जो हमारे पास आ रही होती हैं वो कॉपी पेस्ट की आ रही होती हैं, ठीक है। हम यहाँ पे इस डॉक्यूमेंट को खोलते हैं, व्यू में ये बस एक डॉक्यूमेंट ये खुला हुआ दिस वन, ठीक है। अब मैं यहाँ पे मौजूद हूँ और यहाँ से कॉपी पेस्ट करना चाहता हूँ। तो हमारे पास हम जो काम कर रहे होते हैं वो कट कॉपी पेस्ट पे काम कर रहे होते हैं। तो अगर मुझे यहाँ पे डॉक्यूमेंट के अंदर कॉपी पेस्टिंग करनी है, टेक्स्ट की या किसी भी चीज़ की कॉपी पेस्टिंग करनी होती है, तो कट कॉपी पेस्ट आना चाहिए हमारे पास, जो कि हमारे पास ये रही कट कॉपी पेस्ट। तो राइट क्लिक करता हूँ मैं, कॉपी करता हूँ, मेरे पास ये भी तरीका है कॉपी, या मैं होम पे जाता हूँ कॉपी करता हूँ, या I can also press control plus C. तो कॉपी आपने कर लिया, ठीक है, मैंने राइट क्लिक करके कॉपी कर लिया, कंट्रोल सी कर सकते हैं। उसके बाद जो है ना मैं अपने दूसरे डॉक्यूमेंट पे जाऊँगा और जिस पे मैं काम कर रहा हूँ मैं यहाँ पे आता हूँ और मैं यहाँ पे जाके इस पे होम पे जाता हूँ और यहाँ पे जाके पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। पेस्ट, नॉर्मल पेस्ट। अगर मैं यहाँ राइट क्लिक करूँ तो पेस्ट का ऑप्शन यहाँ से भी आ रहा होता है, अगर मैं कंट्रोल वी कर दूँ तो पेस्ट आ रहा होता है। तो कॉपी पेस्ट कॉम्बिनेशन है, कंट्रोल सी कॉपी पेस्ट करना होगा, कंट्रोल सी से तो कॉपी हो गया और कंट्रोल वी से क्या हो गया हमारे पास पेस्ट हो गया। तो ये काफ़ी सारी चीज़ें जो है ना वो आपको आनी चाहिए, क्लियर है। इसके अलावा हम आगे मूव करते हैं इसके अंदर। अब ये जो कॉपी पेस्ट हुआ, समटाइम ऐसा होता है कि मैं वेबसाइट से लेके आ रहा हूँ, ठीक है, मैं कहीं से कॉपी पेस्ट कर रहा हूँ कंटेंट को, लेकिन मुझे ऐसी स्टाइल नहीं चाहिए। जब आप इसको पेस्ट कर रहे हैं तो 2010 से पेस्ट के ऑप्शन ज़्यादा आ गए थे, ठीक है। वो क्या ऑप्शन आ गए थे, वो सारे ऑप्शन ये आ गए थे, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ से कोई चीज़ कॉपी पेस्ट कर रहा हूँ, ये मेरा डॉक्यूमेंट है, मैं वेबसाइट से कॉपी करके लेकर आया, तो ये फॉर्मेटिंग आ रही है, इसके ऊपर ये सारी चीज़ें स्टाइल्स डले हुए आ रहे हैं, हेडिंग वन स्टाइल डला हुआ आ रहा है। अब मुझे ये कॉपी पेस्ट नहीं चाहिए, मैंने दोबारा उस डॉक्यूमेंट पे जाता हूँ, ठीक है, और अब मैं दोबारा से ये चीज़ दिखाता हूँ आपको कि मुझे ये फॉर्मेटिंग नहीं चाहिए जब मैं कॉपी पेस्ट करूँ, तो मैं कॉपी पे जाता हूँ, उसके बाद फिर दोबारा मैं डॉक्यूमेंट पे जाता हूँ और मैं यहाँ पे जाके इस मरतबा राइट क्लिक करता हूँ, ठीक है। और यहाँ पे जाने के बाद मेरे पास आ रहा है कीप टेक्स्ट ओनली, ठीक है। ये मुख्तलिफ़ किस्म के आ रहे हैं। अगर आप ये देखें तो पहला आ रहा है हमारे पास जो है आपके पास वही फॉर्मेटिंग है आपके पास, जो कि जहाँ से आप लेके आए यूज़ डेस्टिनेशन थीम, डेस्टिनेशन ये सोर्स है जहाँ पे आप लेके आ रहे हैं, ये डॉक्यूमेंट सोर्स है और डेस्टिनेशन जहाँ से आप कॉपी पेस्ट करके लेकर आए हैं, ठीक है। और इसके अलावा आपके पास ये फॉर्मेटिंग्स की मुख्तलिफ कमांडें आ रही हैं। मर्ज फॉर्मेटिंग, अगर इसकी में कोई फॉर्मेटिंग है तो उसके साथ मर्ज हो जाए, पिक्चर के फॉर्म में आ जाए, तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा आपके पास एक और चीज़ है कि जो अभी हमने करी, जो हमारी रिक्वायरमेंट होती है, मैं बहुत इस्तेमाल कर रहा होता कि मैं वेबसाइट से या अदर जगहों से कंपाइल कर रहा होता हूँ चीज़ों को, इसको पेस्ट कर रहा होता हूँ यहाँ पे, और उसके बाद पॉलिटिशियन करके सब चीज़ों पे हम काम कर रहे होते हैं, रिसर्च वर्क कर रहे होते हैं, तो उसके अंदर हम कॉपी पेस्ट जब करते हैं तो हम ये नहीं चाहते कि वहाँ की फॉर्मेटिंग आए। तो नॉर्मली जो मैं इस्तेमाल करता हूँ वो ये इस्तेमाल करता हूँ, कीप टेक्स्ट ओनली, ठीक है। तो ये अमूमन यही इस्तेमाल ज़्यादातर किया जाता है। वरना अक्सर लोग क्या करते हैं कि यहाँ पे आएंगे और यहाँ पे आने के बाद उसके ऊपर क्लियर फॉर्मेटिंग भी कर सकते हैं कि क्लिक किया तो ये क्लियर फॉर्मेटिंग हो गई, सारा जो उसके ऊपर फॉर्मेटिंग थी वो सब कुछ रिमूव हो गई। तो ये मेरे पास अगर मैं यहाँ पे जाऊँ तो मैं यहाँ पे हेडिंग वन डालता हूँ और मैं इसको राइट क्लिक करके कॉपी करता हूँ और यहाँ पे जाके पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। तो ये सिंपल पेस्ट हो गया। और अगर मैं इसको राइट क्लिक करके सिर्फ ये पेस्ट करता हूँ तो ये keep text only simple text हो गया हमारे पास, क्लियर है। अच्छा, उसके बाद जो है अगर आप देखें तो उसमें और भी चीज़ें, कॉपी पेस्ट और कट पेस्ट, ठीक है। मैं यहाँ पे जाता हूँ और मैं यहाँ पे जाके इसका टेक्स्ट कलर चेंज कर देता हूँ, दिस वन ये कर लेते हैं, ठीक है। तो अब मैं यहाँ पे जाता हूँ और यहाँ पे जाने के बाद मैं इसको करता हूँ कट। कट क्या होता है, ओरिजिनल लोकेशन से डिलीट हो जाएगा। ओरिजिनल लोकेशन ये रही, और वहाँ से डिलीट होने के बाद जहाँ आप लेके जाना चाह रहे हैं वहाँ पे आप ले जाएंगे, कंट्रोल वी पेस्ट। तो इसको मैं एक और एग्जांपल करके दिखाता हूँ आपके पास कि मैं, मैंने यहाँ पे इज इक्वल टू रेंट और हम यहाँ पे टाइप कर लेते हैं। अच्छा, हम पहले काम कर लेते हैं कि फॉन्ट साइज़ को 11 रखते हैं। अब ये मेरे पास आ गया, मैं इस पर कलर कर लेता हूँ जानबूझ के ताकि आपको पता चले कि हम कर, कर क्या रहे हैं इसके अंदर। मैंने इसको कॉपी करा, ठीक है, राइट क्लिक करके कॉपी या कंट्रोल सी करके कॉपी भी आप कर सकते हैं, कंट्रोल सी फॉर कॉपी। उसके बाद आपने यहाँ पे पेस्ट करना तो आपने पेस्ट कर दिया, हो गया कॉपी पेस्ट, डुप्लीकेट हो गया, कॉपी पेस्ट डुप्लीकेट बना रहा होता है। अब मैं यहाँ पे जाता हूँ, इसको चेंज करता हूँ और यहाँ पे जाने के बाद कलर चेंज करता हूँ, और यहाँ पे जाता हूँ मैं इसको कट करता हूँ, तो कट ने ओरिजिनल लोकेशन से डिलीट करा और जहाँ आप पेस्ट करना चाह रहे हैं वहाँ पे जाके पेस्ट हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया फ़र्क कॉपी पेस्ट और कट पेस्ट के अंदर फ़र्क, क्लियर है यहाँ तक। तो ये डिफ्रेंशिएट आपको आने चाहिए, पेस्ट के ऑप्शन आपको करने आने चाहिए, सारे ऑप्शंस को आपको करना आना चाहिए। ये बहुत यूज़फुल है, फिर बता रहा हूँ, क्योंकि ये हर वक्त का इस्तेमाल होता है कि आप एक सारे कमांड तो बड़ी आसानी से कर लेंगे, आपको आप पता चल रहा आप, आप इस वक्त ऑलमोस्ट क्लास सेवेंथ क्लास एट में आप जा रहे हैं, जो हमारा लेक्चर चल रहा है उसके अंदर अभी तक आपने डिज़ाइनिंग का काम शुरू नहीं किया, अभी तक आप सिर्फ एडिटिंग और इस तरह की हैंडलिंग का काम शुरू कर रहे हैं, ठीक है, आपने किया है। अब हम नेक्स्ट मूव करते हैं, कॉपी कट पेस्ट हमारे पास बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको हर वक्त आते रहना चाहिए। इसके अलावा एक और चीज़ भी होती है हमारे पास, अगर हमने इसको मिटा दिया यहाँ पे बैक स्पेस करें तो यहाँ पे हमारे पास जो है एक अंडू और रीडू की कमांड है, ठीक है। तो अंडू जो होता है वो कंट्रोल जेड अंडू, एक स्टेप पीछे, और कंट्रोल वाई रीडू, एक स्टेप पीछे आना एक स्टेप आगे आ जाना। तो अगर फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पे ये मिटा दिया, ठीक है, और अगर मैं मुझसे मिट गया तो मैं अंडू करता हूँ, या मैंने कोई भी चेंज करा मैं नहीं चाहता वो चेंज हो तो मैं अंडू कर देता हूँ, कंट्रोल जेड अंडू, एक स्टेप पीछे आना। तो इस करंट डॉक्यूमेंट में जब तक ये ओपन है, इसमें अभी तक आज की तारीख में ये जितना ओपन इसमें हुआ हुआ है, मैं जो भी अंडू करना चाहूँगा तो मैं कंट्रोल जी करके अंडू कर सकता हूँ। और बाय द वे अगर आप यहाँ पे जाएँ तो ये अंडू रीडू आ रहा होता है, अगर आप यहाँ पे जाएँ तो ये सब बता रहे हैं कि भाई ये सारे अपने काम अंडू सारे एक्शंस करने, तो ये जो जो एक्शंस आपने परफॉर्म करें लास्ट, वो सारे लिखे हुए आ रहे हैं, आप सबको करना चाह रहे हैं। अच्छा, इसमें कोई ऐसा नहीं कि एक एक करके आप अलग अलग से चॉइस कर लें, आपको ये बता रहे हैं कि आपने इतने सारे काम इस वक्त इस पेज के ऊपर जो भी खुला हुआ डॉक्यूमेंट नंबर टू हमने कितने सारे काम किए हैं वो सारे क्लियर करना चाह रहे हैं हम, तो ये कर सकते हैं। तो अभी तक हम 97 किस्म के एक्शंस परफॉर्म कर चुके हैं इसके ऊपर, ठीक है। तो ये बहुत सारी चीज़ें हैं, तो ये छोटी छोटी सी टेक्निकल चीज़ें जो आपको आनी चाहिए, अंडू और रीडू, ठीक है। हर सॉफ्टवेयर में कॉमन चीज़ें हैं ये, जितनी भी मैं आपको करवा रहा हूँ, कॉपी कट पेस्ट कीबोर्ड्स वगैरह, ये कॉमन चीज़ें जो आपको आनी चाहिए। क्लियर है? अंडू एंड रीडू, तो कंट्रोल जेड अंडू और कंट्रोल वाई रीडू, एक स्टेप पीछे आना एक स्टेप आगे आ जाना। उसके अलावा जब आपने ये काम कर लिया तो नेक्स्ट चीज़ आपकी बड़ी इंपॉर्टेंट है, वो आपके पास आ रही है सिलेक्शन इन अ डॉक्यूमेंट, ठीक है। सिलेक्शन इन अ डॉक्यूमेंट मैं यहाँ से सबको उड़ा देता हूँ, is equal to rand four, और मैंने यहाँ पे जाके इसको एंटर करा, ओके, तो हमारे पास सिलेक्शन के अंदर आ जाए तो हमारे पास कॉमन चीज़ है कि अगर तो मैं यहाँ पे कंट्रोल ए करता हूँ तो ये सिलेक्ट ऑल हो जाता है, पूरा डॉक्यूमेंट सेलेक्ट हो गया, ठीक है। जो हम यहाँ से भी जाते हैं, हम क्योंकि अब टॉपिक जो करें सिलेक्शन इन अ डॉक्यूमेंट करें, अगर मैं यहाँ से जाऊँ तो ये सिलेक्ट सेलेक्ट ऑल भी आ रहा है हमारे पास, ठीक है। इसके अलावा हमारे पास सिलेक्शंस की और भी टेक्निक हैं। जो ट्रेडिशनल मेथड होता है वो ये होता है कि अगर आपको कोई लाइन या कोई वर्ड चूज़ करना होता है तो आप यूँ कर रहे होते हैं, ड्रैग कर रहे होते हैं माउस से रेड, कोई यूँ कर लेता है, किसी यूँ हो रहा है, माउस की हैंडलिंग सही नहीं होती है तो किसी का माउस सही नहीं चल रहा होता, किसी का माउस ख़राब है, तो बहुत सारे मसले आ रहे होते हैं। तो ये आपको पहला ट्रेडिशनल मेथड जो है तो वो तो ड्रैगिंग है कि क्लिक करके लेफ़्ट क्लिक को दबाए रखते हैं और ड्रैग करते हैं, माउस को घसीटते हैं तो ड्रैगिंग कहलाती है। तो पहला तरीका तो आपके पास जो है ना वो ड्रैगिंग मेथड है। दूसरा तरीका ये है आपके पास कि आप कीबोर्ड की मदद से करें। अगर आप शिफ्ट दबाएं, शिफ्ट दबाए रखें, आप क्या दबाना आपको, आप शिफ्ट दबाएं और एरोस कीज दबाएं साथ में, तो आपके पास क्या होगा, फॉर एग्जांपल ये देखिएगा मैं शिफ्ट करता हूँ और शिफ्ट के साथ राइट एरो की, तो करेक्टर टू करेक्टर सेलेक्ट कर रहा है, ठीक है, ये करेक्टर टू करेक्टर सेलेक्ट कर रहा है राइट से। और अगर मैं लेफ़्ट पे जा रहा हूँ, ठीक है, और अगर मैं लेफ़्ट पे जा रहा हूँ तो ये क्या करेगा, यहाँ पे अगर सेलेक्ट करता हूँ मैं, अब ये देखिएगा मेरे पास वर्ड टू वर्ड भी सिलेक्ट हो रहा है। दोबारा से देखिएगा कि शिफ्ट अगर मैं दबा रहा हूँ राइट तो राइट साइड सिलेक्शन बना रहा है, और अगर shift plus left arrow की दबा रहा हूँ, ठीक है, जो कि मेरे पास ये वाली की है, तो ये डी सेलेक्ट कर रहा है। क्लियर है? करेक्टर टू करेक्टर का बात करें, वी आई डी ओ करेक्टर। और अगर मैं यहाँ पे कंट्रोल शिफ्ट राइट एरो दबा रहा हूँ, ठीक है, कंट्रोल शिफ्ट राइट एरो दबा रहा हूँ तो वर्ड टू वर्ड सेलेक्ट कर रहा है। और अगर मैं कंट्रोल शिफ्ट लेफ्ट एरो की कर रहा हूँ तो ये क्या कर रहा है कि ये डी सेलेक्ट कर रहा है वर्ड टू वर्ड। तो ये बहुत कॉमन सारी कॉमन चीज़ें जो आपको आनी चाहिए। और अगर मैं यहाँ पे जाऊँ कंट्रोल शिफ्ट डाउन एरो की कर दूँ, क्या कंट्रोल शिफ्ट डाउन एरो की कर दूँ तो पैराग्राफ टू पैराग्राफ सेलेक्ट हो रहा है। और अगर अप कर दूंगा तो ये पैराग्राफ टू पैराग्राफ की सिलेक्ट हो रहा है। क्लियर है? ये कॉमन चीज़ें जो आपको आनी चाहिए। इसके अलावा आपके पास और भी बहुत सारी चीज़ें कि बहुत डिफरेंट मेथड हैं। पॉइंट, तो इसने पॉइंट बता दे कि इस वक्त यहाँ मौजूद हैं आप। डबल क्लिक करेंगे तो एक वर्ड सेलेक्ट हो जाएगा, और अगर आप ट्रिपल क्लिक करेंगे तो पूरा पैराग्राफ सेलेक्ट हो जाएगा। दोबारा से देखिएगा, डबल क्लिक करेंगे तो एक वर्ड सेलेक्ट हो जाएगा, और अगर आप ट्रिपल क्लिक करेंगे तो पूरा पैराग्राफ सेलेक्ट हो जाएगा। और अगर आप कंट्रोल ए कर देंगे तो सारा डॉक्यूमेंट सेलेक्ट हो जाएगा। Control A for select all, जो कि अभी आपने यहाँ से भी करा था, ठीक है।
अच्छा, उसके अलावा आपके पास सिलेक्शंस के अंदर बहुत सारी चीज़ें जो है ना कॉमन है, जिसके अंदर आपके पास आ जाए रेंज सिलेक्शन, ठीक है। रेंज सिलेक्शन हमारे पास क्या होती है कि मुझे यहाँ से लेके यहाँ तक सिलेक्ट करना है, तो मैं ड्रैग नहीं करूँगा, तो उसके लिए मेरे पास क्या है कि मैं यहाँ पे दबाऊँगा क्लिक, क्लिक शिफ्ट क्लिक्ड, क्या है, क्लिक दबाया माउस का, शिफ्ट दबाया और फिर क्लिक कर दिया। Click shift click range selection बोलते हैं। पहला क्लिक ये रहा आपका, शिफ्ट दबाए रखा और यहाँ क्लिक कर दिया आप, तो रेंज सिलेक्शन जो पहला, इसमें याद रखिएगा जो पहला क्लिक था वो स्टार्टिंग पॉइंट हो गया, ये आपका स्टार्टिंग पॉइंट है। शिफ्ट आपने दबाया रेंज की नहीं है, और आपने दूसरा क्लिक दबा दिया एंडिंग पॉइंट के लिए। तो पहले क्लिक से लेके दूसरे क्लिक तक में जितनी भी टेक्स्ट था वो हमारे पास क्या हो गया, सिलेक्ट हो गया। तो ये हो गया रेंज सिलेक्शन। और इसके अलावा हमें ब्रेक सिलेक्शन होता है। अब मुझे ये लाइन सेलेक्ट करनी है और इनको बोल्ड करना है, तो मैं ये लाइन सेलेक्ट करता हूँ ड्रैग करके ट्रेडिशनल मेथड। उसके बाद जब मैं यहाँ पर आता हूँ तो भैया ये पहली वाली लाइन डी सेलेक्ट हो रही है, तो मैं क्या करूँ, तो इसके लिए मैं सिंपल यहाँ पे सिलेक्ट करता हूँ पहली लाइन को, उसके बाद कंट्रोल दबाए रखता हूँ, क्या दबाए रखता हूँ, कंट्रोल, और उसके बाद मैं यहाँ क्लिक करता हूँ। कंट्रोल को दबाए रखना है आपको, कंट्रोल की को आपको दबाए रखना है, कंट्रोल की को आपको होल्ड कर रखना है और आप सिलेक्शन बनाते रहें। जब काम ख़त्म हो जाए तो माउस को छोड़ दीजिए, कंट्रोल को छोड़ दीजिए। उसके बाद आपने बोल्ड करना है, इसको बड़ा करना है, आपने बड़ा कर लिया, ठीक है। तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। आपने कलर चेंज करना है, कलर चेंज करना चाहे आप कलर चेंज कर लें। तो ये कंट्रोल की है, ठीक है। अगर दोबारा से देखिएगा, पहला ये सिलेक्ट कर लिया, उसके बाद कंट्रोल करके मैंने ये सिलेक्ट कर लिया। जितनी मर्तबा आपको सिलेक्ट करना है सिलेक्ट करते रहना है, कंट्रोल को दबाए रखना है, ठीक है। तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। इसके अलावा एक और बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ वो ये है कि जब आप इस पर काम करते हैं तो आप इसको सिलेक्ट कर सकते हैं, इसकी हेडिंग्स को। तो हेडिंग्स की बात नहीं है, अगर आप यहाँ पे जाएँ तो सिलेक्ट मारा, select all text with similar formatting. मैंने इस टेक्स्ट को सिलेक्ट करा जिसके ऊपर फॉर्मेटिंग हुई हुई है, अपीयरेंस चेंज हुई हुई है, इसके ऊपर बोल्ड हुआ हुआ है, फॉन्ट से इंक्रीज हुआ हुआ है, कलर डला हुआ है। तो मैं वर्ड को कह रहा हूँ कि भाई ऐसे टेक्स्ट को सिलेक्ट कर लो कि जो इस डॉक्यूमेंट के अंदर है। तो यहाँ पे select text with all similar formatting click करता हूँ, ज़बरदस्त, इसने सारी हेडिंग्स को सिलेक्ट कर लिया कि जो इस फॉर्मेटिंग की थी। तो हमें मुझे बड़ी आसानी है कि मैं इसको क्लिक कर लूँ, बड़ा करना चाहूँ। और ये तो मैं अभी एक पेज पे काम कर रहा हूँ। अगर आप इमेजिन करें कि ये पंद्रह सोलह पेजेस पर होती है मुख्तलिफ हेडिंग्स, तो क्या हमें सारे पेजेस को सॉल्व कर रहा होता है, जाके ढूंढता है कहाँ कहाँ पर ये सारी हेडिंग्स हुई हैं। तो इस आपको पता चल रहा होगा कि शॉर्टकट्स के आने से, मुख्तलिफ टेक्निकल चीज़ों को आने से कितना काम आता है। आपने कुछ भी नहीं किया, आपने बस सेलेक्ट ऑल किया यहाँ से, ये आपने काम करा, आपने कोई भी चीज़, आपने कोई भी कोई मुश्किल काम नहीं किया, आपने आपने सिंपल जो है वो आपने यहाँ पे सेलेक्ट करा।
इसके अलावा अगर आप देखें तो आपने यहाँ पे ड्रैगिंग करी, ड्रैग मेथड से करा आपने, आपने क्लिक्स मेथड से करा, आपने आपने शॉर्टकट कर की, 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 की मदद से आपने किया। तो ये टॉपिक जो था वो बेसिकली एडिटिंग था, ये पार्ट वन था। अच्छा, पार्ट टू के अंदर जो है हम इसके अंदर मज़ीद चीज़ों के ऊपर काम करेंगे, पैराग्राफ मार्क्स वगैरह क्या होते हैं, ऑटो करेक्ट ऑप्शंस वगैरह, ये सारी चीज़ों का। ठीक है, थैंक यू।